नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study point में। मैं आपका साथी सत्येंद्र सिंह आपके लिए लेकर आया हूँ सहायक अध्यापक भर्ती 2019 का सामान्य ज्ञान पार्ट सेवन। दोस्तों, इससे पहले हमने सिक्स पार्ट डिस्कस किए हैं, अगर आपको वो वीडियो देखनी हो तो प्लेलिस्ट से जाकर देख सकते हैं। चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। मैं सत्येंद्र सिंह और आप देख रहे हैं Study point. सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन आपके सामने है, भारत में व्यापार हेतु आने वाली दूसरी कंपनी कौन सी थी? बताइएगा फ्रेंड, गेस कीजिएगा, भारत में व्यापार हेतु आने वाली दूसरी कंपनी कौन सी थी? Option number A Dutch, B पुर्तगाली, सी डेनिश या फिर डी अंग्रेज। तो सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर option number A Dutch company जो है भारत में व्यापार हेतु आने वाली दूसरी कंपनी थी। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध खजुराहो की गुफाएँ कहाँ हैं? महाराष्ट्र में, मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में या फिर राजस्थान में? सो, दूसरे का सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी यानी कि मध्य प्रदेश में। चलिए आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है, रेडियो ट्रांसमिशन में एफएम से क्या अभिप्राय है? रेडियो ट्रांसमिशन में एफएम से क्या अभिप्राय है? Number A fan modulation, B Fermi's method, C frequency modulation या फिर D frequent modulation. So friends guess कीजिएगा सही आंसर। यहाँ पर option number C frequency modulation number तीन का सही आंसर हो जाएगा। क्या होता है फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन में? रेडियो तरंगों का प्रसारण होता है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। सर्वाधिक अनुसूचित जनजातियां किस शहर में निवास करती हैं? छत्तीसगढ़, राजस्थान, झारखंड या फिर मध्य प्रदेश? अनुसूचित जनजातियों की बात चल रही है फ्रेंड्स, गैस कीजिएगा सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? ऑप्शन नंबर डी यानी कि मध्य प्रदेश में। क्वेश्चन नंबर फाइव देखेंगे, दिल्ली की जामा मस्जिद को किसने बनवाया था? अलाउद्दीन खिलजी, शाहजहां, औरंगजेब या फिर अकबर ने? क्वेश्चन नंबर फाइव, तो क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स यहाँ पर शाहजहां ने, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। फ्रेंड बता दूँ मैं आपको, दिल्ली के लाल किले में स्थित मोती मस्जिद का निर्माण औरंगजेब ने कराया था और जामा मस्जिद का आपको पता ही चल गया शाहजहां ने। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्स देखेंगे हम यहाँ पर। विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है 11 जुलाई को, 5 जून को, 5 सितंबर को या फिर 12 अक्टूबर को। बहुत ही नॉर्मल सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी 5 जून को। चलिए सेवन देखते हैं यहाँ पर। गुप्त साम्राज्य का संस्थापक निम्न में से कौन सा है? श्रीगुप्त, चंद्रगुप्त प्रथम, चंद्रगुप्त द्वितीय या कुमारगुप्त? क्वेश्चन नंबर सेवन सभी को पता होगा नॉर्मल। यहाँ पर श्रीगुप्त हमारा राइट आंसर हो जाएगा। गुप्त साम्राज्य का संस्थापक कौन था? श्रीगुप्त। चलिए आठ नंबर देख लेते हैं। बायोडीजल निम्न में से किससे प्राप्त होता है? न ऑप्शन नंबर ए है हमारा जट्रोफा, बी गन्ना, सी धान या फिर ये सभी। तो बायोडीजल किससे प्राप्त होता है? ऑप्शन नंबर ए जट्रोफा से बायोडीजल प्राप्त होता है। वीडियो अच्छी लगे तो फ्रेंड्स लाइक व शेयर करना ना भूलिए। चलो मैं बता दूं एक जट्रोफा क्या होता है। सबसे पहली बात तो बायोडीजल क्या है? एक जैव ईंधन है जो जट्रोफा, पोंगनिया तथा सूरजमुखी से प्राप्त किया जाता है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, हर्षवर्धन के शास-, हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत में आने वाला यात्री कौन था? क्वेश्चन नंबर नाइन, यहाँ पर चार ऑप्शन आपके सामने दिए हुए हैं फ्रेंड्स, फाहियान, वेनसांग, अल्बरूनी या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि वेनसांग। दस नंबर की तरफ चलते हैं। शरीर के आमाशय, शरीर के आमाशय व अन्य आंतरिक अंगों का अन्वेषण करने वाली तकनीक एंडोस्कोपी किस सिद्धांत पर आधारित है? ध्रुवण, विवर्तन, व्यतिकरण या फिर पूर्ण आंतरिक परिवर्तन। क्वेश्चन नंबर दस का सही answer friends option number D, यानी कि पूर्ण आंतरिक परिवर्तन यहां पर राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में ऊर्जा उत्पादन में सबसे अधिक हिस्सा किस प्रकार के ऊर्जा उत्पादन का है? नंबर एक नाभिक ऊर्जा, बी ऊष्मीय ऊर्जा या फिर सौर ऊर्जा या फिर ऑप्शन नंबर डी पनबिजली ऊर्जा।
तो ग्यारह का सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी ऊष्मीय ऊर्जा। सर्वाधिक उत्पादन ऊष्मीय ऊर्जा का है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर बारह की तरफ। अमजद अली खां किस वाद्य यंत्र के वादन से संबंधित हैं? अमजद अली खां सितार, वीणा, सरोद या फिर डी वायलिन। माइंड में गैस कीजिएगा फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर बारह का सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि सरोद। अमजद अली खां किससे संबंधित हैं? सरोद से। Question number thirteen, TV control unit निम्न में से किसे टीवी के संचालन के लिए प्रयोग करता है? प्रकाश तरंगे, ध्वनि तरंगे, सूक्ष्म तरंगे या अवरक्त तरंगे। तो टीवी कंट्रोल यूनिट किससे संबंधित है? अवरक्त तरंगे से, यानी कि option number D. TV control unit यानी कि टीवी के संचालन के लिए अवरक्त तरंगे प्रयोग होती हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, दस डिग्री चैनल किसके मध्य स्थित है? छोटा अंडमान व बड़ा अंडमान। ऑप्शन नंबर बी छोटा अंडमान एवं कार निकोबार। नंबर सी छोटा निकोबार व कार निकोबार, या फिर डी छोटा निकोबार व बड़ा निकोबार। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी, यानी कि छोटा अंडमान व कार निकोबार के बीच में दस डिग्री चैनल स्थित है। नंबर पंद्रह देखेंगे, डब्ल्यू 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 के आविष्कारक तथा प्रवर्तक कौन से हैं? W W sorry W W W, यहाँ पर डब्ल्यू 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 से मतलब वर्ल्ड वाइड वेब। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का देखेंगे सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, option number B Tim Berners Lee. Next है क्वेश्चन नंबर सोलह, सम्राट अशोक निम्नलिखित में से किस वंश से संबंधित हैं? चार ऑप्शन फ्रेंड्स आपके सामने हैं, हर्यक वंश, मौर्य वंश, गुप्त वंश या फिर शिशुनाग वंश। तो क्वेश्चन नंबर सोलह का आंसर देखेंगे हम, चंद्रगुप्त सॉरी सम्राट अशोक किससे संबंधित हैं? मौर्य वंश से, यानी कि option number B. Question number सत्रह देखते हैं, बाजार नियंत्रण प्रणाली सर्वप्रथम किसने प्रारंभ की? बाजार नियंत्रण प्रणाली सर्वप्रथम किसने प्रारंभ की? मोहम्मद बिन तुगलक, शाहजहां, अलाउद्दीन खिलजी या ऑप्शन नंबर डी औरंगजेब।
सत्रह का सही आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स यहाँ पर? Option number C, Alauddin Khilji. Alauddin Khilji हमारा यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, पृथ्वी के वायुमंडल की कौन सी परत रेडियो तरंगों को वापस पृथ्वी के पृष्ठ पर परावर्तित करती है? समताप मंडल, मध्य मंडल, आयन मंडल या फिर ऑप्शन नंबर डी क्षोभ मंडल। तो अठारह का देखेंगे फ्रेंड्स सही आंसर ऑप्शन नंबर सी यानी कि आयन मंडल। आयन मंडल यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नंबर उन्नीस देखते हैं, उत्तर प्रदेश में लठमार होली का आयोजन। उत्तर प्रदेश में लठमार होली का आयोजन किस स्थान पर होता है? मथुरा में, गोकुल में, बरसाना में या फिर वृंदावन में? तो सभी को पता होगा लठमार होली कहाँ पर होती है, बरसाना में, यानी ऑप्शन नंबर सी, बरसाना में लठमार होली का आयोजन किया जाता है। नेक्स्ट है ऑप्शन क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, प्रकाश वर्ष निम्न में किसकी इकाई है? गति की, समय की, दूरी की या प्रकाश की तीव्रता की? तो इसमें कोई डाउट नहीं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर बीस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी दूरी की। प्रकाश वर्ष दूरी की इकाई है। इक्कीस देखेंगे, योजना आयोग के अनुसार शहरी क्षेत्र में कितनी कैलोरी प्राप्त न करने वाला गरीबी रेखा के नीचे माना जाता है? योजना आयोग के अनुसार देखिएगा 2800 कैलोरी, 2600 कैलोरी, 2400 कैलोरी या फिर 2100 कैलोरी, 21। तो 21 का सही आंसर फ्रेंड्स देखिएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि 2100 कैलोरी। 2100 कैलोरी पोषण न प्राप्त करने वालों को गरीबी रेखा से नीचे माना जाता है। फ्रेंड वीडियो का लास्ट क्वेश्चन आपके सामने है, देखिए सूर्य क्या है? तारा, ग्रह, धूमकेतु, नक्षत्र। इजी है एकदम, तो ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, कोई गूगल सर्च नहीं करेगा, कोई बुक का यूज नहीं करेगा, केवल माइंड से अगर आपको आंसर आता है तो बता दीजिएगा, वरना उस आंसर को देखकर याद कर लेना फ्रेंड्स। चलिए फ्रेंड्स चलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।